हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त नेहा और लेकर आई हूं आपके लिए फिर से एक न्यू वीडियो। और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मानवतावादी परिप्रेक्ष्य के बारे में, यानी कि ह्यूमनिस्टिक पर्सपेक्टिव ऑफ सोशियोलॉजी। और जो लोग भी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को क्लिक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिए मेरी आने वाली नई नई वीडियोज़ के लिए। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आप सभी का हर एक कमेंट मेरे लिए इम्पोर्टेंट है। और कुछ लोग कहते हैं कि मैम आप बहुत बातें करती हैं और अपना दस मिनट की वीडियोस में पाँच मिनट बोलने में निकाल देती हैं, तो I am really sorry friends, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुझे बतानी पड़ती हैं। आप लोगों के सबके कमेंट्स के जवाब मुझे देने होते हैं। तो अगर आप लोगों को ऐसा लगता है कि मैं ज़्यादा बोलती हूँ तो उसके लिए सॉरी, बट फिर भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो बतानी होती हैं। और मेरे चैनल पर आपको मिलेंगे सोशियोलॉजी से रिलेटेड सारे नोट्स, और मेरे चैनल का नाम ही है सोशियोलॉजी नोट्स, तो जहाँ पर आपको सोशियोलॉजी से रिलेटेड सब नोट्स मिलते हैं, सिलेबस मिलता है पूरा। और एक कमेंट आया था मेरे पास कि उन्होंने बोला था कि मैम पीजीटी के टॉपिक्स बता दीजिए, तो मेरे वीडियोस पर आप मेरे चैनल पर जाइए, मेरी प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, आपको वहाँ पे पीजीटी का सिलेबस की वीडियो भी आपको मिल जाएगी। तो और सारे सब कुछ फ्री होता है यहाँ पर, ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई कुछ चीज़ पे करनी पड़ेगी आपको, नहीं फ्रेंड्स, सब कुछ फ्री है। बस आप लोगों को प्लेलिस्ट चेक कीजिए, मेरे चैनल पर को सब्सक्राइब कीजिए और आपको सारे सोशियोलॉजी से रिलेटेड नोट्स मिलेंगे, जो कि बीए, एमए, पीजीटी, आईएएस आप कुछ भी कर रहे हो उन सभी के लिए ये सारी चीज़ें यूजफुल हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे 19वीं शताब्दी के अंत में परिपक्व औद्योगिक व्यवस्था की नवीन परिस्थितियों एवं समस्याओं के फलस्वरूप समाजशास्त्र का रूप परिवर्तित हुआ। यहाँ पर आपको मानवतावादी परिप्रेक्ष्य के बारे में बताया जा रहा है, जो कि अमेरिकी समाजशास्त्र में मनोवैज्ञानिक तत्व को प्रधानता देते हुए मनुष्य को इच्छा, भावना, उद्देश्य एवं वृद्धि के रूप में परिभाषित किया गया। अमेरिकी समाजशास्त्र में जो मनोवैज्ञानिक, जो समाजशास्त्र का परिप्रेक्ष्य निकाला गया वो मनोवैज्ञानिक तत्व के आधार पर निकाला गया, जिसमें मनुष्य की इच्छा, भावना, उद्देश्य एवं वृद्धि के रूप में परिभाषित किया गया। वहां लोगों को नई व्यवसायिक संरचना के लिए तैयार रहने की प्रेरणा दी गई और उन सामाजिक समस्याओं की ओर लोगों का ध्यान खींचा गया जो औद्योगिकरण, नगरीकरण तथा प्रवास के कारण उत्पन्न हुई। प्रवास माने किसी और उसमें जाकर जब अपना कुछ स्टार्ट कर लेते हैं, कारण उत्पन्न हुई। इस बदले हुए सामाजिक परिवेश में समाजशास्त्र ने मानवीय परिप्रेक्ष्य के विकास में योग दिया। ठीक है, नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। यह मानवीय परिप्रेक्ष्य समाजशास्त्र में उन उपागमों की ओर संकेत करता है जो इसमें रहने वाले लोगों के दृष्टिकोण में समझना चाहते हैं। मतलब जो लोग आ, जो इसमें रहने वाले, जो लोग इस परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत रहते हैं, उनके जो समाज में जो लोग रहते हैं, उनके दृष्टिकोण को समझकर अपने जो भी विचार हैं वो देते हैं। 1920 से 1940 के बीच अनुभविक समाजशास्त्रीय गतिविधि काफ़ी तेज थी। परिवारों, समुदाय, सामाजिक परिवर्तन, अपराध एवं बाल अपराध, विचलित व्यवहार, जनसंख्या आदि से संबंधित अनेक अध्ययन किए गए। किसके अंतर्गत? इस समय के अनुसार जब उन्नीस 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 सौ बीस यानी कि ये सारी चीज़ें चल रही थी, इसी समय न प्रत्यक्षवाद यानी कि न प्रत्यक्षवाद वैन लुंडबर्ग तथा हार्ट आदि ने समर्थन किया। इसी समय न प्रत्यक्षवाद का भी उदय हुआ और इसमें वैन और लुंडबर्ग ने भी अपना विचार दिए। मानवीय की परिप्रेक्ष्य में वस्तुपरक ऑब्जेक्टिव अध्ययन की बजाय विषय परक यानी कि सब्जेक्टिव अध्ययन को अधिक महत्वपूर्ण माना गया। मतलब इस परिप्रेक्ष्य में, मानवतावादी परिप्रेक्ष्य में जो वस्तुपरक चीज़ों को इतना ध्यान नहीं दिया गया जितना कि विषय परक मतलब किसी सब्जेक्टिव चीज़ पर अध्ययन ज़्यादा किया गया। इस परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत तो विशेष समाज, विशेष समूह, विशेष वर्ग अथवा विशेष व्यक्ति के अध्ययन को महत्वपूर्ण माना गया। मतलब जो चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती है किसी चीज़ किसी भी समाज के अंतर्गत, उस चीज़ को ज़्यादा मान्यता दी गई इस परिप्रेक्ष्य के, कौन सी मानवतावादी परिप्रेक्ष्य के अंदर। मैक्स वेबर की वेस्टरहैंड पद्धति भी सम, मानवीय समाजशास्त्र की एक पद्धति है। वेस्टरहैंड के बारे में भी मैंने पढ़ाया है, जो कि एक इंसान की समझ के अनुसार एक पद्धति है जिसमें बोध या समझ पर विशेष ज़ोर दिया जाता है। ये भी मानवतावादी परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत ही इस पद्धति का आ, क्या हुआ, जन्म हुआ। मानवीय परिप्रेक्ष्य को ठीक से समझने के लिए मानववाद को समझ लेना भी आवश्यक है। मानविकीय दृष्टिकोण में विश्वास करने वालों का कहना है कि मनुष्य समाज के लिए सामाजिक प्राणी नहीं है, बल्कि प्राणी के लिए समाज है। मतलब ये चीज़ यहाँ पर बोली गई। मानवतावादी समाजशास्त्रियों में वे लोग आते हैं जो स्वयं को काफ़ी संवेदनशील या तथा मतलब सेंसिटिव मानव व बुद्धिजीवी मानते हैं। मानवतावादी प्रमुख ज़ोर दैनिक घटनाओं में सम्मिलित होने पर देते हैं। मतलब जो हमारी रोज़मर्रा में जो चीज़ें होती हैं, उन चीज़ों पर ज़्यादा ज़ोर देते हैं इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। फिर आते हैं हम नेक्स्ट। जैसे विद्यार्थियों के जीवन में भागीदार बनने पर अपनी गंदी बस्तियों को संगठित करने के गरीबों के प्रयासों, प्रयत्नों में अपने को लगाना। मतलब जैसे कि कुछ हम कहते हैं कि भाई हम आपको प्रोजेक्ट देते हैं, आप उस चीज़ को ठीक करो या गरीबों के लिए कुछ करो या स्कूलों में जाओ उनकी हालत सुधारो, ऐसी कुछ चीज़ें इनमें अपने आप को लगाना।
उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट है कि मानवीय परिप्रेक्ष्य वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य के विपरीत परिप्रेक्ष्य है, जिसमें वैज्ञानिक पद्धति के अति संयम और नैतिक निष्पक्षता को मान्यता नहीं दी गई, बल्कि इसमें दिन प्रतिदिन की छोटी मोटी घटनाओं पर ध्यान दिया गया। मतलब जो हमारे रोज़मर्रा में जो चीज़ें होती हैं, जो घटनाएँ घटती हैं, उन चीज़ों पर ज़्यादा ज़ोर दिया गया, ठीक है, वैज्ञानिक पद्धति पर नहीं। फिर पढ़ते हैं मानविकीय परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत सामाजिक यथार्थ के अध्ययन के प्रमुख उपागम। तो मानवीय परिप्रेक्ष्य के प्रमुख उपागम निम्नलिखित हैं। एथनोमेथोडोलॉजी यानी कि एथनोमेथोडोलॉजी जो हो होता है, वो होता है नृजाति पद्धति शास्त्र, एथनोमेथोडोलॉजी, प्रघटना शास्त्र फिनोमिनोलॉजी, अमूल परिवर्तनवादी उपागम और प्रतीकात्मक अंतःक्रिया। तो अभी इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एथनोमेथोडोलॉजी यानी कि नृजाति पद्धति शास्त्र के बारे में और प्रघटना शास्त्र यानी कि फिनोमिनोलॉजी के बारे में, और नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे अमूल परिवर्तनवादी उपागम और प्रतीकात्मक अंतःक्रिया के बारे में। तो चलिए अभी हम पढ़ लेते हैं एथनोमेथोडोलॉजी यानी कि नृजाति पद्धति शास्त्र। यह उपागम समाजशास्त्र में सामाजिक यथार्थ यानी कि सोशल रियलिटी को समझने में नया आयाम प्रस्तुत करता है कि जो सोशल रियलिटी, जो समाज की सच्चाई है, उसको समझने में उपयोगी है। सर्वप्रथम गारफिंकल ने अपनी पुस्तक स्टडीज इन एथनोमेथोडोलॉजी में इस उपागम को प्रस्तुत किया। यहाँ पर ये आप चीज बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, किस पुस्तक में क्वेश्चन पूछा जा सकता है नेट के एग्जाम में, और काफी और पूछ भी लिया गया है कि जो नृजाति पद्धति शास्त्र है उसका सर्वप्रथम कौन सी पुस्तक में या किसने गारफिंकल ने किया था स्टडीज इन एथनोमेथोडोलॉजी में, ठीक है, व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत किया था उन्होंने। यह उपागम मानवीय व्यवहार के उन पक्षों के अध्ययन पर ध्यान केंद्रित करता है जो व्यक्ति के जीवन की दिन प्रतिदिन की सामान्य क्रियाओं से संबंधित हैं। जो मतलब इंसान सुबह उठता है, फिर सारे काम करता है, क्या मतलब क्या कम्युनिकेशन करता है, किस तरीके की चीजें करता है, ऑफिस में जाता है, स्कूल में जाता है, वो सारी चीजों का इन चीजों पर ध्यान केंद्रित करता है। और इस उपागम में निम्नलिखित तीन पक्षों के अध्ययन पर जोर दिया जाता है। एक नंबर वन, दिन प्रतिदिन की सामान्य क्रियाएं जो कि नॉर्मल प्रोसेस होता है, और भाषा का सामाजिक पद यानी कि जो कम्युनिकेशंस होते हैं एक दूसरे के साथ और मतलब व्यक्तियों के, और सामाजिक प्रतिमानों का वह पक्ष जो कि व्यक्ति अपने व्यवहार में लेता है, यानी कि जो सिंबॉलिक यानी कि किसी चीज को समझाने के लिए हम किसी इशारों का या ऐसी चीजों का उपयोग करते हैं जो सिंबॉलिक होती हैं, उन चीजों के बारे में, ठीक है। तो अभी हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि एथो एथनोमेथोडोलॉजी के प्रवर्तक सामाजिक संरचना को प्रदत्त नहीं मानकर परिवर्तनशील प्रघटना मानते हैं। मतलब उनका मानना यह है, जो लोग भी इस एथ्रो नृजाति पद्धति शास्त्र को मानते हैं। उनका मानना यह है कि जो इसमें जो घटनाएँ होती हैं वो परिवर्तनशील होती हैं, यानी कि बदलती रहती हैं, एक जगह स्थिर नहीं रहती हैं। इस जैसे कि अगर एक इंसान अभी उसको भूख लग रही है और थोड़ी देर बाद उसने खाना मांगा, लेकिन थोड़ी देर में ये हो सकता है कि उसकी भूख मर जाए, उसको भूख ना लगे तो वो खाना नहीं खाएगा। तो ये चीजें जो हैं बदलती रहती हैं। इस उपागम में उस सामाजिक यथार्थ के अध्ययन पर जोर दिया जाता है जिसका निर्माण सामाजिक अंतर्क्रिया के माध्यम से होता है। मतलब जो समाज में हम क्रियाएं करते हैं, एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन करते हैं, एक दूसरे के साथ कोई आ, काम करते हैं, व्यवहार करते हैं, वो अंतर्क्रिया के माध्यम से सामाजिक घटनाओं का अध्ययन किया जाता है। इस उपागम में व्यक्ति की परिस्थिति के बजाय उसकी भूमिका अदा करने की विशेषता अधिक महत्वपूर्ण है। मतलब कि इस उपागम में ये नहीं देखा जाता कि व्यक्ति का आ, क्या पोस्ट है, ये नहीं देखा जाएगा, बल्कि वो उस पोस्ट का उस उस पोस्ट की जो रोल है, उसकी जो भूमिका है, उसको कैसे निभा रहा है और औरों के साथ वो किस तरह का व्यवहार कर रहा है अपनी पोस्ट के, यानी कि अपनी भूमिका, अपने रोल के अकॉर्डिंग। ठीक है। इस उपागम में प्रश्नावली तथा अनुसूची जैसी अप्रत्यक्ष अध्ययन पद्धतियों का प्रयोग नहीं करके सहभागी अवलोकन, डायरियों, आत्मकथाओं आदि प्रविधियों को काम में लाया जाता है। जैसे कि इसमें हम किसी के लिए प्रश्नावली या कोई अनुसूची सीरीज नहीं बनाते, बल्कि इसमें हम सहभागी मतलब उन लोगों के साथ इन्वॉल्व होके उन लोगों का जो अवलोकन यानी कि उन लोगों के साथ रह के हम उनका अध्ययन करते हैं और इसमें डायरियां लिखवाते हैं उनसे या आत्मकथाएं उनकी हम सुनते हैं या उनके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो इन चीजों का इसमें योग प्रयोग किया जाता है। इसमें व्यक्ति परक यानी कि सब्जेक्टिव अध्ययन पर विशेष जोर दिया जाता है, ठीक है, ना कि आ, किस पर, वस्तु परक पर। इसमें संचार अध्ययन का महत्वपूर्ण भाग होता है। यह उपागम समाज शास्त्र में वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य को चुनौती देने और मानवीय परिप्रेक्ष्य के महत्व को बढ़ाने में सहायक रहा है। मतलब नृजाति पद्धति शास्त्र एक ऐसी पद्धति है जिसमें मानव को एक ऑब्जेक्ट ना मानकर उसको एक सब्जेक्ट माना गया है। एक ऐसी पद्धति जिसमें मानव का पूरा व्यवहार का अध्ययन किया गया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये नृजाति पद्धति शास्त्र और मानवतावादी परिप्रेक्ष्य समझ में आया होगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। और हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे प्रघटना शास्त्र यानी कि फिनोमेनोलॉजी और सिंबॉलिक यानी कि प्रतीकात्मक अंतर्क्रिया, ठीक है। तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी इसलिए नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो थैंक यू सो मच.